मैं तुस्तों कर अप उत्तारप्रद्रेस डीललेट में एडमिशार लेना जाते हैं तो उसका जो ऑनलाइन उसकी ऑनलाइन जो प्रक्रिया है वो यहां पर शुरू होने वाली आप यहां दे सकते हैं कि 26 τις 2023 åndra प्रवेश चायन प्रक्रिया है तो निरगत शासनाद य females इतना इतना बेसिक अनुभाग चार दिनांग 26 पांच 2023 में दिये गए निर्देशों के अनुपालन में प्रदेश के जिला सिक्षा एवं परसिछड संस्थानों CTE वानारसी तथा नीजी डियलेट परसिछड संस्थानों जिन्हें N CTE की मानेता उप्रामत उत्तर प्रदेश साशन द्वारा संबंधता परदान की गई है में डियलेट प्रसिछड 2003 से तु एक चुक एवं अरहर अभ्यर्थियों से आउंलाइन आवएदन अमंतिरित करते हुए अभ्यर्थियों को निसक्हित क्या जाता है की अभ्यर्थियों को अपने आवएदन में अंकित प्रविष्टियों में संशुधन का कोई ऑसर दे नहीं है अगर आप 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 आउन-र करते हैं तो काफी धियान से करिएगा क्य अभी लेखों से अवश्य कर लें दूसरा है डियलेट प्रसिच्चड थोजा तेस ऑनलाइन अवेदन से पुरू अभ्यर्थी वेबसाइट पर उपलब्द साशना देश एवं दिसार निदेशों की भली भाती अध्यान कर लें तीसरा है डियलेट प्रसिच्चड एतु दिखारित शैक्चिक आहरता आयू एम शासना देश के बिंदू संख्याई 11 में अल्प संख्यक संस्थानों हेतु दियेगे निदेशारों सा संपादित कराई जाएगी पांच चोथा है ऑनलाइन आवेदन हेतु शैक्चिक आहरता आयू आवेदन सुल्क चैन कमानक एवं अन्य शर्तु साइथ समान एवं परिचालन संबंदित तकनिकी दिखा निदेश वेबसाइट आपको यहाँ पर वेबसाइट दे रखा है पर उपलब्द है इसी वेबसाइट पर ऑनलाइन पंजीकरण फर्म आवेदन सुल्क जमा करने हेतु इस हेतु निर्धारित समय सार नि हैं आपको दिरक दे रखा है कि अंलाइन कब से शुरू है अंलाइन जो पंजीकरण प्राध्म होने की तीथि हो है दो चह दो थैस ओनलाइन पंजीकरण की अंतीम तीथि है 27 262022 और पूर्ण आवेदन के प्रिंट-एउट लेने की अंतीम तीथि है वह है 362023 तो ऑनला कि अगर आप यूपी डिलेट में एड्मिशन लेना चाहते हैं तो यह नोटिस आपके लिए है 26 से ओनलाइन आविधन शुरू है और इसकी योगिता की बात करें तो योगिता देख लगए कि यहां कि अप्लिकेशन फीज देखेंगे जनलोग इसी के लिए 500 है है एस्टीस के लिए 300 है पीज के लिए 100 रूपह है यह जो है 18 से 35 साल रखी गई है यूपी डिलेट टू येर्स बीटीसी बैचलर डिगरी होना चाहिए किसी बेस्ट्रिम में एटलिस 50 परसेंट मिनिमम होने चाहिए कि एस्टीसी के लिए 45 परसेंट निर्धारित है और ऑनलाइन करने के लिए आप ऑफिस्यल वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन आविदन कर सकते हैं